Hello everyone, welcome to TarunIAS Academy. जी हाँ, मेरे पीछे ये तस्वीर है jammu kashmir के लेजिस्लेटिव असेंबली की, जहाँ पे एक ऐतिहासिक डिसीजन पास हुआ है। और वो डिसीजन क्या है, दरअसल जो स्पेशल कैटेगरी स्टेटस है jammu kashmir का, उसको रिस्टोर करने का फैसला लिया गया है। तो काफ़ी ज़्यादा हिस्टोरिक डिसीजन है। अब ओवरऑल स्पेशल कैटेगरी स्टेटस क्या होता है, कौन-कौन से स्टेट्स स्पेशल कैटेगरी स्टेटस के अंतर्गत हैं, क्या इंपॉर्टेंस होता है, कैसे एक स्टेट को स्पेशल, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस का दर्जा दिया जाता है, तो इस वीडियो में 360 डिग्री से हम इस ओवरऑल पूरे टॉपिक को कवर करेंगे। तो आइए समझते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पे देख लीजिए कि क्यों jammu kashmir फिलहाल करंट अफेयर में है। तो देखिए, दो कारणों की वजह से, हाल फिलहाल जो आतंकवादी हमला हुआ उसकी वजह से, और दूसरा जो हिस्टोरिक रेजोल्यूशन यहाँ पे पास हुआ है to restore the special category status of the state, इसकी वजह से जो है jammu kashmir करंटली न्यूज में है। बात है कि इंपॉर्टेंस क्या है, यानी कि मैम स्पेशल कैटेगरी स्टेटस को रिटेन करने का ये जो हिस्टोरिक डिसीजन है, जो रिजोल्यूशन है, ये पास हो गया है, बट इसका इंपॉर्टेंस क्या होगा अगर jammu kashmir के पर्सपेक्टिव से बात करें तो। तो यहाँ पे ओवरऑल ये इसलिए किया गया है ताकि जो स्टेट की आइडेंटिटी है, कल्चरल है, साथ ही साथ जो आप कह सकते हो कि कॉन्स्टिट्यूशनल गारंटी है वो जो है प्रोवाइड हो सके, और ओवरऑल जो जो सेफ राइट्स हैं लोगों के, जो अधिकार हैं लोगों के, उनको बचाया जा सके, लोगों उनके कल्चर को प्रोटेक्ट किया जा सके। तो कुल मिला के यूनिवर्सिटी यूनिटी इन डाइवर्सिटी को प्रमोट करना भी एक बहुत इंपॉर्टेंट मकसद है। ठीक है, तो यहाँ पे ये क्लियर हो गया। उसके बाद अब चर्चा करेंगे कि आखिरकार स्पेशल कैटेगरी स्टेटस क्या होता है। ठीक है, तो स्पेशल कैटेगरी स्टेटस क्या है, तो चलिए डिस्कस करते हैं। स्पेशल कैटेगरी स्टेटस वो स्टेट्स हैं जो कि is a classification given by the center government to states जो ज्योग्राफिक और सोशो इकोनॉमिक चैलेंजेस फेस करते हैं। यानी कि ये एक दर्जा है, एक स्टेटस है। कौन देता है इसको? सेंटर गवर्नमेंट, केंद्र सरकार देती है। और किन स्टेट्स को ये मिलता है? जो स्टेट्स या तो ज्योग्राफिकली चैलेंज होता है, जैसे मान लीजिए कोई हिली स्टेट है, या फिर अगर किसी स्टेट में जो है ओवरऑल जो उसका टेरेन है वो डिफिकल्ट सिचुएशन में है, तो उन यानी कि ज्योग्राफिकली चैलेंजिंग स्टेट्स को ये स्टेटस मिलता है। साथ ही साथ जो socio economic challenge challenging states हैं उनको जो है कुल मिला के स्पेशल कैटेगरी स्टेटस का दर्जा दिया जाता है। अब ये status is intended to help these states develop by providing the financial assistance and tax benefit. तो कुल मिला के क्यों जो है स्टेट्स स्पेशल कैटेगरी स्टेटस को पाना चाहते हैं। क्यों? ताकि उनको जो जिन स्टेट्स को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मिलता है उनको फाइनेंशियल असिस्टेंस मिलता है केंद्र सरकार की तरफ से, और साथ ही साथ टैक्स में भी बेनिफिट्स प्रोवाइड किए जाते हैं। ठीक है, अब क्या कुछ बेनिफिट्स हैं अभी देखेंगे, बट उसके पहले जान लीजिए क्या कुछ क्राइटेरिया है, यानी कि अगर एक स्टेट को स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया जाना चाहिए तो क्या-क्या क्राइटेरिया जो है उस स्टेट को फुलफिल करना पड़ेगा। सबसे पहला, जो ओवरऑल ज्योग्राफिकल कंडीशन है, टेरेन है, वो या तो हिली या फिर डिफिकल्ट टेरेन होना चाहिए। दूसरा है लो पॉपुलेशन डेंसिटी या फिर ज़्यादातर पॉपुलेशन अगर ट्राइबल पॉपुलेशन है तो दिया जाएगा। तीसरा, जो स्ट्रैटेजिक लोकेशन है वो बॉर्डर शेयर करता हो विद द नेबरिंग कंट्रीज तो दिया जाएगा। देन इकोनॉमिकल इंफ्रास्ट्रक्चर अगर बैकवर्डनेस है तो दिया जाएगा। Further non variable status state finances जो है उनमें अगर दिक्कत आ रही है तो दिया जाएगा। तो ये पांच क्राइटेरियाज हैं जो कि अगर फुलफिल होंगे तो स्पेशली स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया जाएगा। अब कौन-कौन से राज्य हैं जिनको ऑलरेडी स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मिल चुका है, कौन-कौन सी स्टेट्स हैं जिनको ऑलरेडी इस स्टेटस से नवाजा जा चुका है, तो चलिए चर्चा करते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये है हमारा प्यारा सा भारत का मैप, और भारत के मैप में हिमाचल प्रदेश, jammu kashmir, उत्तराखंड, अरुणाचल प्रदेश, आसाम, सिक्किम, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा, मेघालय, ये वो स्टेट्स हैं जिनको स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया जा चुका है। ठीक है, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये वो स्टेट्स थे जिनको ऑलरेडी स्पेशल कैटेगरी स्टेटस मिल चुका है। अब बात ये है कि मैम स्पेशल कैटेगरी स्टेटस दिया जा चुका है, स्पेशल कैटेगरी स्टेटस देना चाहिए, jammu kashmir ने रिस्टोर कर लिया है, आखिरकार क्या बेनिफिट्स हैं, क्या कुछ बेनिफिट्स हैं जो दिए जाते हैं जो भी स्टेट जिनको ये स्टेटस मिलता है उनको क्या कुछ बेनिफिट्स मिलते हैं। तो सबसे पहला बेनिफिट जो दिया जाता है वो होता है they are provided with the thirty percent of the total central assistance, यानी कि तीस परसेंट टोटल सेंट्रल असिस्टेंस दिया जाता है उन स्टेट्स को। ठीक है, तो ये बात आपको ध्यान रखनी है। ये असिस्टेंस कौन देता है ध्यान रखिएगा, केंद्र सरकार देती है। ठीक है, और ये जो सारे बेनिफिट्स हैं ना, ये सभी बेनिफिट्स जो हैं कटगिल मुखर्जी फॉर्मूला के ऊपर बेस्ड है। ठीक है, तो ये बात भी आपको थोड़ा ध्यान रखनी है। ओके, द नेक्स्ट बेनिफिट जो दिए जाते हैं वो है स्पेशल प्लान असिस्टेंस दिया जाता है फॉर द प्रोजेक्ट, यानी कि जो प्रोजेक्ट्स बनेंगे उस पर्टिकुलर राज्य में उसका नब्बे परसेंट जो फाइनेंस है, ग्रांट है, वो केंद्र सरकार से आता है। तो ये भी एक बहुत बड़ा फाइनेंशियल हेल्प है जो कि दी जाती है उन पर्टिकुलर स्टेट्स को। Then untied special central assistance hundred percent दी जाती है, ध्यान रखिएगा। Okay, then further extremely aided projects के लिए नाइन्टी परसेंट ग्रांट दिया जाता है, यानी कि फाइनेंशियल बेनिफिट्स खूब दिए जाते हैं। Further accelerated irrigation benefit programmes के लिए भी जो प्रोजेक्ट्स होते हैं जो इरिगेशन सिस्टम में बढ़ावा देते हैं उनके लिए भी नब्बे परसेंट का फंड एलोकेट किया जाता है, ओवरऑल नब्बे परसेंट ग्रांट एलोकेट किया जाता है। ठीक है, केंद्र सरकार जो है कुल मिला के उन राज्यों को देती है। फर्दर देखा जाए तो centre assist incentives for the promotion of industry and economic backwardness. तो फर्दर जो केंद्र सरकार है वो हेल्प करती है प्रमोट करने में इकोनॉमिक पॉलिसीज़ को, साथ ही साथ जो इंडस्ट्रियल बैकवर्डनेस है उसको भी कहीं ना कहीं जो है एक तरीके से आगे बढ़ने में उस राज्य की मदद करती है। तो इसीलिए जो राज्य हैं वो जिन जो राज्य Special Status में नहीं आते हैं वो राज्य जो है Special Status लेना चाहते हैं। जैसे कि आए दिन बिहार जो है, आ, आ, आपने देखा होगा करंट अफेयर्स में कई दफ़ा आता है कि बिहार स्पेशल कैटेगरी स्टेटस चाहता है, ठीक है। तो ये बात आप लोगों को I hope पता चल गई कि क्या होते हैं, क्या इंपॉर्टेंस होती है, कौन-कौन से स्टेट हाल फिलहाल हैं और jammu kashmir क्यों न्यूज़ में है, क्या कुछ बेनिफिट्स जो हैं वो दिए जाते हैं। सो बस इतना ही इस वीडियो में। I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगे। Thank you so much, have a nice day, bye bye, take care, good luck and God bless you.